आज की वीडियो की शुरुआत करेंगे bitcoin से जुड़ी बड़ी अपडेट के साथ। जी हाँ, वेलकम है आप सभी का आज की इस वीडियो में। बात करेंगे crypto market की, bitcoin के क्या प्राइस हैं, कौन-कौन से कॉइन्स आज पंप कर रहे हैं और कौन-कौन से हम डिस्कस कर चुके हैं वो भी लिस्ट के अंदर हैं और क्या न्यूज़ अपडेट्स हैं। तो बने रहिए इस वीडियो में। शुरुआत करेंगे bitcoin से। सबसे बड़ी न्यूज़ पिछले 24 घंटे के अंदर bitcoin की वेल्स ने यहाँ पे सोल्ड किए हैं 20,000 bitcoin. जी हाँ, 20,000 bitcoin की सेलिंग। ये कोई वन वीक का डेटा नहीं है, थ्री डेज़ का डेटा नहीं है, टू वीक्स का डेटा नहीं है, ये 24 घंटे का डेटा है। ऐसी क्या ज़रूरत पड़ गई वेल्स को कि 20,000 bitcoin सेल कर दिए गए। तकरीबन तकरीबन 1.3 बिलियन डॉलर के अराउंड ये नंबर पहुंचता है, ठीक है। और इसका इम्पैक्ट bitcoin पे क्या चल रहा है उस bitcoin के चार्ट पे चलते हैं और समझ लेते हैं कि इस न्यूज़ का क्या इम्पैक्ट हो सकता है bitcoin के प्राइस। कभी-कभी मार्केट के अंदर ना जितनी नेगेटिव न्यूज़ आती है, सेलिंग की न्यूज़ आती है, उसके बाद गेम उल्टे हो जाते हैं। ज़रूरी नहीं है सेलिंग की न्यूज़ आई है तो मार्केट में डंप ही आए, लेकिन सिनेरियो यहाँ पे ज़रूर कहीं ना कहीं थोड़ा सा क्रूशल है। अगर मैं डेली टाइम फ्रेम पे चलूँ तो आप देख सकते हो ये अभी तक का हाल है bitcoin का। और मगर थोड़ा यहाँ पे और जूम करें तो पैंसठ हज़ार डॉलर को bitcoin नहीं तोड़ पा रहा है ना। जो लेवल पाँच दिन पहले टूट सकता था उसी लेवल को पाँच छः दिन हो गए। ये पहला दिन, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचवा, छठा और सातवां, ठीक है। ऑलमोस्ट छः सात वन वीक हो गया bitcoin को इसी लेवल पे टहलते हुए। यहाँ से ये बैरियर नहीं टूट पा रहा, तो ये थोड़ी सी प्रॉब्लम वाली बात है कि सात दिन हो गए फिर भी नहीं टूट रहा है। तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ यहाँ पे वेल्स ने भी अपना, कहते हैं ना, मार्केट के अंदर गेम कर दिया है। तो हो सकता है यहाँ पे कुछ लिक्विडेशंस किए जाएं लॉन्ग्स वालों के, क्योंकि मार्केट लिक्विडेशन कर सकता है। आज 25 सितंबर है और मंथली कैंडल क्लोज होगी पाँच दिन बाद, ठीक है। तो आखिरी वीक है, लास्ट वीक है सितंबर का और बड़ा इंपॉर्टेंट है और ये वीक गेम वाला वीक हो सकता है। तो मैं कहूँगा बस थोड़ा सा अलर्ट रहिएगा। तिरसठ हज़ार पाँच सौ पे जो है bitcoin इस टाइम पे ट्रेड कर रहा है। तो आज के टॉप गेनर की बात करेंगे। ठीक 24 घंटे पहले यानी कल रात को भी हमने टॉप गेनर देखा था, तो कौन सा कॉइन था? Mother. और Mother ने भी आज 0.12 डॉलर के लेवल हिट कर लिए हैं। Mother अपने ऑल टाइम लो लेवल से अब तक 2200% पंप हो चुका है, ठीक है। और पिछले सात दिन के अंदर इसकी कीमतें आप देखोगे 0.031, सात दिन का डेटा तो नहीं है, लेकिन यहाँ पे आप देखो ऑलमोस्ट टू वीक लगा लें तो 100-200% कीमतें यहाँ पे ज़रूर बढ़ी हैं Mother की, क्योंकि आज 0.12 डॉलर तक लेवल आ चुका है। तो अच्छा खासा जंप आज फिर से Mother के प्राइस में।
आज का टॉप गेनर अगर हम Binance पे देखें तो वो है सी कॉइन। सी की अगर बात करें, हम अपने टेलीग्राम प्रीमियम इसकी ऑलरेडी ट्रेड डिस्कस कर चुके हैं। अगर मैं थोड़ा वीकली चार्ट पे चलें तो वीकली चार्ट पे आप क्लियरली समझ पाओगे, ठीक है। जो ट्रेड हमने दिया था अपने टेलीग्राम प्रीमियम में, वो ट्रेड दिया था हमने इस कैंडल पे, ठीक है। ये ऑलमोस्ट प्राइस की अगर बात करें 0.3, 0.2829 के अराउंड ट्रेड दिया था और आज 0.46 पे सी का प्राइस चल रहा है। बहुत अच्छा खासा जंप है ऑलरेडी। अगर आप चाहते हैं इस तरह के ट्रेड्स तो आपको ज्वाइन करना पड़ेगा टेलीग्राम प्रीमियम ग्रुप, जिसके लिए आपको Telegram Channel ज़रूर ज्वाइन करना पड़ेगा, जिसका लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। अभी हमने आ, कुछ दिन पहले अक्टूबर के लिए पांच कॉइन डिस्कस किए थे। आई थिंक पार्ट वन में रखा था Mina को, और आज रिजल्ट Mina के दिखते हुए उस उस टाइम भी 24 घंटे के अंदर Mina ने रिजल्ट दिखाए थे और Mina की कीमतें आज फिर से 12% ऊपर चल रही हैं। अभी सितंबर चल रहा है, अभी अक्टूबर आया भी नहीं है। तो जो डिस्कशन जो अक्टूबर मंथ के लिए कॉइन डिस्कस किए थे वो रिजल्ट आपको इसी सितंबर के एंड में दिखा रहे हैं। तो Mina भी आज 12% पंप कर। जब Binance लिस्टिंग होती है किसी भी मीम कॉइन की तो ऐसे ही होता है। पेपे, फ्लॉकी इनू, शिबा इनू सब ने अपने नए ऑल टाइम हिट किए थे Binance लिस्टिंग के बाद। तीन कॉइन और लिस्ट हुए रिसेंटली, जिसके अंदर Baby Dogecoin, नायरो और टर्बो था। और Baby Dogecoin का आज फिर से जंप आता हुआ 25 से 30% ऑलमोस्ट जो है प्राइस बढ़े थे, अभी 21% चल रहा है, ठीक है। और आप देख सकते हो यहाँ पे अच्छा खासा जंप Baby Dogecoin का और आना था क्योंकि अब सेंटीमेंट स्ट्रांग हो गए हैं Binance लिस्टिंग के बाद Baby Dogecoin के। नेक्स्ट अपडेट आता है बॉन्क को लेके। Bonk the largest holder with Bonk holder with 2.4 trillion Bonk 44 million dollar के, also hold 3.7 million tie 5,66,000 dollar के। टाई की अगर हम बात करें तो टाओ के तो प्राइस बढ़े थे, लेकिन टाई भी होल्ड करता है। ये लार्जेस्ट बॉन्क का होल्डर है and the whale withdrew 3.78 million tie पाँच लाख साठ हज़ार डॉलर के from Gate IO on June 13 when the price was 0.17 dollar. Next हम बात करेंगे Binance play a key role in helping Indian authorities uncover a 47 million dollar gaming scam. Binance की इंडिया में वापसी हो चुकी है और आते ही Binance ने इंडियन अथॉरिटीज़ की यहाँ पे कहीं ना कहीं हेल्प किया है एक गेमिंग स्कैम के अंदर, ठीक है। Authorities helping Indian authorities uncover 47 million dollar scam. और ये जो स्कैम है अगर हम देखें gaming scam, the operation resulted in the arrest of four individual involve involve in the scam. तो स्कैम को लेके Binance ने एक कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है।
इंडिया में। तो Binance टीआर की तरफ से कुछ अपडेट है। Binance टीआर है Binance टर्की, ठीक है। तो Binance टर्की के ऊपर भी बाइन, Baby Dogecoin की लिस्टिंग होती हुई, और ये लिस्टिंग क्या हो रही है अगर आप देखेंगे, दो पेयर्स हैं जो ऐड हुए हैं टी आर वाई के अंदर, ठीक है। Baby Dogecoin और टी आर वाई यानी टर्की की एक्सचेंज है, तो टी आर वाई के अंदर जो है Baby Dogecoin की लिस्टिंग वहाँ पे होती हुई, और नायरो की भी। और यही एक रिजल्ट आज हम Baby Dogecoin के प्राइस पे इस टाइम पे देख रहे हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे मार्केट के अंदर इस टाइम पे थोड़ी सी हलचल आइस ब्लॉकचेन को लेके भी है। ice network कह लीजिए, आइस ब्लॉकचेन कह लीजिए, आइस कह लीजिए, ठीक है। कुछ हलचल इसलिए कि आइस ने अनाउंस किया है notable listing on prominent exchanges. बहुत सारी लिस्टिंग्स की अनाउंसमेंट हुई है, लिस्टिंग हो रही है आइस की, किसके ऊपर? एज बिट के ऊपर, टैप बिट के ऊपर, डीप कॉइन के ऊपर, फेमेक्स के ऊपर, डेक्स ट्रेड के ऊपर, कॉइन्स बिट के ऊपर, बिग वन है, प्रोबिट है, टू बिट है, सी पेटिक्स है, पॉइंट पे है, बी टी एस ई है और पी टू बी है। अगर हम यहाँ पे भैया देखें कितनी लिस्टिंग है, कितनी एक्सचेंजेस हैं, कितने प्लेटफॉर्म है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह विद स्पॉट ट्रेडिंग। और 27 सितंबर की यहाँ पे डेट है, ठीक है, आज 25 है। और इतनी ही नहीं, आइस के प्राइस भी बढ़ गए हैं पहले ही। थोड़ा सा अब अलर्ट रहिएगा क्योंकि प्राइस पहले बढ़ रहे हैं आइस के। और तेरह प्लेटफॉर्म है, हो सकता है कल परसों तक और प्लेटफॉर्म्स भी आ जाएं। कोई बड़ी लिस्टिंग, बड़ी एक्सचेंज तो नहीं दिख रही है, ठीक है, अब वो होगी नहीं होगी, लेकिन हाँ थोड़ी सी हलचल, प्राइस भी बढ़ रहा है, तो आपको कहीं बेनिफिट दिखे तो उसको लीजिए और लॉस मत करिएगा। क्यों? क्योंकि जब ऐसी लिस्टिंग्स होती है ना, आपको पता होगा लवली इनू, बिट, बिटगर्ट लिस्टिंग से पहले प्राइस 2023 है ना, वही काम अब आइस के साथ हो रहा है। तो अगर हम थोड़ा आइस के चार्ट पे चलें इस टाइम पे, आ गए हैं आइस के चार्ट के ऊपर। करंट प्राइस चल रहा है तीस परसेंट, चौबीस घंटे में भी कीमतें तीस परसेंट बढ़ी हैं आइस की, और zero point zero zero nine dollar पे प्राइस है। अगर मैं सेवन डेज़ की बात करूं भैया, एक सौ पचास परसेंट कीमतें बढ़ी हैं। करंट रैंक की अगर हम बात करें, मार्केट कैप की बात करें, तो करंट रैंक इसकी पाँच सौ ग्यारह के ऊपर चल रही है इस टाइम पे, ठीक है। और ट्रेडिंग वॉल्यूम एट्टी परसेंट चल रहा है। मार्केट कैप है बासठ मिलियन डॉलर्स की। नेक्स्ट अपडेट है popcat को लेके। A whale who lost six lakh eleven thousand dollars यानी forty five percent on Popcat before sent eight thousand six hundred and forty four Solana one point two million dollar के to buy one point three million Popcat at one dollar gain in the past two days. एक ऐसी वेल जिसने अपना popcat से अच्छा लॉस भी किया छः लाख डॉलर्स का, ठीक है, तो पहले लॉस किया before and spent 8644 Solana 1.2 million dollar और खर्चा किया और ख़रीदे 1.3 मिलियन popcat एक डॉलर पे। और popcat की बात करना आज बेहद ज़रूरी है। Can he make money on Popcat this time? जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, popcat एक डॉलर पे खरीदी है वेल ने 1.2 मिलियन डॉलर्स की, 1.3 मिलियन डॉलर के अराउंड, ठीक है, और 13% कीमतें ऊपर हैं। लेकिन आज popcat के लिए बहुत बड़ा दिन है। क्यों? अगर आप वीकली चार्ट देखोगे, अगर हम थोड़ा मंथली चार्ट पे चलें, ये है मंथली चार्ट, ठीक है। popcat, ये जो आप कैंडल देख रहे हो, वन डॉलर का जो लेवल देख रहे हो, आज है 25 सितंबर और popcat की जो कीमतें चल रही हैं एक डॉलर पे चल रही हैं, और ये जो कीमतें हैं रिकॉर्ड हाई कीमतें हैं popcat की। इट मीन्स ये जो आप लेवल देख रहे हो, ये popcat का नया ऑल टाइम हाई है जो popcat ने आज लगा। तो बिल्कुल आज popcat का नया ऑल टाइम हाई लग गया। और आज आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा कि नया ऑल टाइम हाई लग गया 5 जनवरी 2024, इस साल की शुरुआत popcat ने की थी 0.03 डॉलर से, दो ज़ीरो थी, आज ये कॉइन दो ज़ीरो हटा के एक डॉलर को हिट हो चुका है, है ना। बहुत बड़ा लेवल, दो ज़ीरो किल किए हैं, छब्बीस हज़ार परसेंट कीमतें बढ़ी हैं। और कौन लेके गया है छब्बीस हज़ार परसेंट का रिटर्न? छब्बीस हज़ार परसेंट का रिटर्न लेने वाले ना बड़े प्लेयर्स हैं, स्मार्ट प्लेयर्स हैं, स्मार्ट वेल्स हैं। और ये जो छब्बीस हज़ार परसेंट की जो कीमतें बढ़ी हैं जनवरी से लेके अब तक, इसमें बहुत सारी वेल्स ने अच्छे प्रॉफिट बना रखे हैं, ठीक है। यही रिजल्ट है कि आज भी popcat पंप कर रहा है, आज भी नया ऑल टाइम हाई लग गया अक्टूबर से पहले सितंबर के एंड में। आप देख सकते हो 25 सितंबर popcat ने एक बार फिर से अपना नया हाई लगा दिया है, ठीक है। तो एक स्ट्रॉन्ग crypto, मीम crypto बन के उभर के आया है popcat. तो कल तैयार रहिएगा, कल फाइनली वो crypto market में आ रही है जिसके लिए हैमस्टर कॉम्बैट के प्लेयर चार पाँच महीने से इंतज़ार कर रहे थे, लेकिन अब प्लेयर कम हो चुके हैं। बहुत सारे लोगों को चीटिंग इज़ बैड का मैसेज आ चुका है, मीन्स वो क्वालिफाई नहीं कर पाए, वो एलिजिबल नहीं हो पाए एयर ड्रॉप के लिए, उनको एयर ड्रॉप नहीं मिलेगा, ठीक है। ये कहीं ना कहीं होना था और हैमस्टर कॉम्बैट की टीम को ये करना था क्योंकि इतने लोगों को एयर ड्रॉप नहीं दिया जा सकता था, लेकिन जिनको मिल रहा है उनके लिए हैमस्टर कॉम्बैट कल लिस्ट हो रहा है बहुत सारी एक्सचेंजेस पे, इंक्लूडिंग Bybit. तो आप देखो सोलाना का इकोसिस्टम एक बार फिर से खिलखिला रहा है। और सोलाना के मीम कॉइन्स की अगर बात करें, ये आप देखो टॉप टेन विफ की बात करें, दो डॉलर के बैरियर हिट किए काफ़ी टाइम के बाद डॉज विफ हैट ने।
बॉन्क भी छः परसेंट बढ़ा है, popcat ने नया हाई लगा दिया है, म्यू की कीमतें भी पंद्रह परसेंट ऊपर हैं, बॉम्ब ज़्यादा नहीं हुआ, गीगा भी ज़्यादा नहीं हुआ। पोंग की बात करें ठीक ठाक लेवल है पोंग के भी, कोई ज़्यादा परफॉर्मेंस बढ़िया नहीं है। मोमो की बात करें, अभी रिसेंटली Bybit पे आया है और इसकी भी परफॉर्मेंस दिखी है। मिकी की बात करें अट्ठारह परसेंट ये भी बढ़ा है और Mother सबसे ज़्यादा पंप होने वाला कॉइन Mother है सोलाना इकोसिस्टम का। नेक्स्ट अपडेट है I N J coin को लेके, इंजेक्टिव को लेके। A whale sold one lakh fifty thousand Injective. एक वेल ने अच्छी तगड़ी सेलिंग की है इंजेक्टिव की 3.2 मिलियन डॉलर्स के and bought 2.4 million L D O 3.05 million dollar के via Cumberland in the past 30 hours. पिछले 30 घंटे के अंदर एक वेल ने I N J से एंट्री बाहर ली और खरीद लिए 2.4 million L D. Last and final में डिस्कस करेंगे बिटगर्ट के बारे में। एक अपडेट है और अपडेट है किसका, पार्टनरशिप। बिटगेट, बिटगेट गर्ट की अगर हम बात करें भैया, ये सिर्फ पार्टनरशिप कर रहा है, प्राइस पे भी ज़्यादा इम्पेक्ट नहीं है बिल्कुल भी। टाइप ए आई एंड बिटगर्ट ने पार्टनरशिप किया है, लेकिन इन पार्टनरशिप्स का कोई भी बेनिफिट, कोई भी अच्छा रिजल्ट बिटगर्ट के प्राइस पे नहीं है, ना ही बिटगर्ट के होल्डर्स को कोई बेनिफिट मिल रहा है। तो आज की इस वीडियो को हम करेंगे यहीं पे एंड, बाकी अपडेट्स आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आप किसी भी crypto में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो रिसर्च करें, बहुत ज़रूरी है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।